Hello everyone, welcome to Objective Adda. Objective Adda के नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फाइनली आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं, आज जो मेन जो सेंटर है, अमला जो सेंटर है, इनका सभी स्टूडेंट का डाउट था कि सर इसका, क्योंकि अभी एग्जाम चालू हुए हैं इस सेंटर पे, तो सर एग्जाम कैसा आ रहा है, प्रोसेस क्या होगा, सारे के सारे जो आपके डाउट है आज इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि आज हम एक साथ दो POST का जो रिव्यू है वो देखने वाले हैं, तो आपको दोनों के दोनों POST का रिव्यू देखना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ आपको वैसे भी ध्यान रखना है, आप ऐसे मत करिए कि जो मान लो कि अगर हम मान लो ये मान के एग्जांपल बता रहे हैं, जैसे कि मान लो मैं आपको एमटीएस का रिव्यू बता रहे हैं, तो इसका ये कहीं भी मतलब नहीं होता कि ये आपके एलडीसी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि उस सेंटर पे जो क्वेश्चन है वो वहाँ पे रिपीट होने का हंड्रेड परसेंट चांस बनता है कि वो क्वेश्चन वहाँ पे रिपीट होंगे। वैसे हमने इतनी बार एग्जाम रिव्यू किए, आपने वहाँ भी देखा होगा कि सभी सेंटर पर जो मोस्टली कुछ क्वेश्चन है वो रिपीट होते जा रहे हैं। और एक चीज़ इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए बहुत बड़ी सरप्राइज है, तो आप वो भी जरूर सुन के जाना और अपनी राय देना उस सरप्राइज के लिए आपको कैसा लगा। तो अब चलिए शुरू करते हैं, क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे और क्या क्या रहा था। थोड़ा सा वीडियो बड़ा नहीं हो इसके लिए। और एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट वो कहना भूल ही गए थे, आप सब्सक्राइब वगैरह तो आप कर लोगे, हमें पता है। आप सिर्फ एक काम कीजिए, अगर आपका एग्जाम होता है तो आप हमें एग्जाम रिव्यू भेजिए, और अगर आपका रिजल्ट आता है तो आप रिजल्ट का भी हमें स्क्रीनशॉट वगैरह जो भी आपके पास आता है वो सेंड कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है शेयर कहाँ पे करोगे, तो आप हमें टेलीग्राम और Instagram पे कर सकते हो। अगर टेलीग्राम पे सेंड करना चाहते हो तो कहाँ पे करोगे, टेलीग्राम पे एक अलग से Objective Adda का टेलीग्राम ग्रुप बना हुआ है, और या फिर आप हमें वहाँ पे टेलीग्राम पे पर्सनल शेयर कर सकते हो। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि हमने Objective Adda पे अलग से एयरफोर्स के लिए, पर्टिकुलर एयरफोर्स के लिए एक बारह सौ स्टूडेंट के आसपास जो ग्रुप बना रखा है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। आपकी कोई भी क्वेरी होगी तो वहां पे सॉल्व हो जाएगी। आज का जो पहला रिव्यू भेजा है वो अमन ने भेजा है। वैसे अगर ये जो ये रिव्यू देखने वाले हैं अपने वो HKS POST के लिए, और जो आगे रिव्यू आने वाला है वो दूसरी POST के लिए, तो दोनों ही POST अलग अलग है। आप दोनों रिव्यू जरूर देख के जाना, आपका भी पता नहीं जिस POST के लिए उसी का ये रिव्यू हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब चलो देख लेते हैं। सबसे पहले जो रिव्यू है वो अमन ने भेजा है, तो आप अमन को जरूर कमेंट बॉक्स में thanks कहना। अब ये देख लेते हैं क्या क्या रिव्यू बताया इन्होंने, क्या क्या क्वेश्चन आए थे इनके। सबसे पहले है कि इन्होंने कहा हेलो सर, मेरा आज एग्जाम हुआ था, और सेंटर का आप नाम देख सकते हो, कौन सी POST थी, तो HKS यानी कि हाउस कीपिंग POST पे इनका एग्जाम हुआ था। और कहाँ था, मतलब कहाँ था इन्होंने आंसर ये दे दिया, यहाँ पे सेंटर पे था, बहुत ज़्यादा लोग आए थे। वैसे ये तो जितने भी स्टूडेंट ने वहाँ पे एग्जाम दिया सभी का यही कहना है कि इस सेंटर पे जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है वो बहुत ज़्यादा है। आप भी अगर देखो एक बार ये चीज़ है कि आपको जाना चाहिए, ये मना नहीं कर रहे कि आपको नहीं जाना चाहिए, आपकी अगर तैयारी है तो अच्छा जाना चाहिए, लेकिन आपकी तैयारी है तो ही जाना चाहिए, वरना अगर इतनी भीड़ है वहाँ पे कि आप ये मान के चलो कि नाइन्टी से प्लस ही मेरिट रहने वाली है। अब आपको वहाँ पे आरटीपीसीआर वगैरह कुछ मांग रहे, कुछ भी नहीं मांग रहे। तो कुछ क्वेश्चन याद है तो इन्होंने कहा था कि कुछ क्वेश्चन कितने पूछे गए थे, सौ क्वेश्चन आए थे, पच्चीस में पच्चीस रीजनिंग, पच्चीस जीके और पच्चीस इंग्लिश। तो मतलब अगर आप HKS का एग्जाम दे रहे हो तो आपको ट्रेड क्वेश्चन को लेकर कोई परेशान नहीं होना है, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन चारों के पूछे जा रहे हैं। इंग्लिश के अंदर मोस्टली सभी जगह यही पूछे जा रहे हैं, antonym, synonyms, fill in the blanks ही पूछे जा रही है। अब कि यहाँ पे चलो इन्होंने इंग्लिश के जो क्वेश्चन है वो नहीं बताए थे, बाकी अगर आप ये भी देखना चाहते हो इंग्लिश में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए तो आप पुराने रिव्यू भी देख सकते हो, सबके अंदर सेम ही पूछे जा रहे हैं। अगला जीके के क्वेश्चन से बात करें या फिर ट्रेड की बात करें तो ट्रेड के एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था इनके POST HKS POST के लिए इनका एग्जाम था। अब जीके के क्वेश्चन कुछ पूछे गए हैं वो है जीके में इंडिया के प्रेसिडेंट कौन है, राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है। अगला जो क्वेश्चन था वो ओलंपिक्स 2024 कहाँ पे होगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था। और विंग्स ऑफ फायर बुक के राइटर कौन है, ये भी बताना था। अगला जो अपना क्वेश्चन था वो था कि जीके इजी था बट मैथ थोड़ी हार्ड थी और सभी टॉपिक से पूछे गए थे। रीजनिंग भी बहुत ईजी थी। इसके बाद है कि रीजनिंग में सभी टॉपिक से पूछा गया था। एक चीज़ देखो सबसे जो नहीं हुई है यहाँ पे इस सेंटर के अंदर, अभी तक किसी भी सेंटर पे कैलेंडर से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, लेकिन इस सेंटर पे कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो अगर आप एक बार कैलेंडर को आप वापस देख के जरूर चले जाना। अगला है कि एडवांस मैथ के एक दो नंबर की एडवांस मैथ थी। और अगले बात करें नेगेटिव मार्किंग वहाँ पे आपके नहीं होने वाली है। और रिजल्ट का क्या बोला तो रिजल्ट को अभी कुछ ही नहीं बताया, इनको यही कहा है कि आपको रिजल्ट घर पे भेज दिया जाएगा। आगे जो कुछ क्वेश्चन की अगर बात करें तो जिनका सिलेक्शन होगा उनको घर पे लेटर भेज देंगे। एयरपोर्ट से कोई भी क्वेश्चन नहीं आया था इनके। जीके के अंदर कारगिल विजय दिवस पूछा गया था, शहीद दिवस पूछा गया था। और जो नंबर ऑफ स्टूडेंट वहाँ पे थे एच के POST में हज़ार के आसपास स्टूडेंट आए थे। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट तो वैसे ही बहुत ज़्यादा है। एच के एस के अंदर टोटल छः POST थी, तीन ओबीसी की, तीन ई डब्ल्यू एस की। और बोले कि एक POST पर एक स्टूडेंट को पास करने वाले हैं। तो ये देखो यहाँ पे जो हमने था थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर रहे हैं कि आपको कम टाइम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हम जो क्वेश्चन वो जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करवा सके, ये आप देख सकते हो। अब जो अपना अगला जो रिव्यू होने वाला है वो देखते हैं किनका है। जो आगे जो रिव्यू भेजा है वो भेजा है आकाश ने, तो आप आकाश को भी जरूर thanks कहना। और इनका एग्जाम कौन सा था, ट्रेडमैन मेट का था। मोस्टली देखो खूब सारे स्टूडेंट का यहाँ पे ट्रेडमैन का है, तो आप सभी के लिए ये रिव्यू भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए लास्ट में एक सरप्राइज है, आप वो भी जरूर बताना कि आपको कैसा लगता है। तो अब हेलो, इनका भी ट्रेडमैन का एग्जाम था और आज था इनका एग्जाम, लेकिन उन लोगों ने कोई मेल आईडी और मोबाइल नंबर ले लिया, तो इनको मतलब पहले इन्होंने अपनी क्वेरी पूछी थी कि इन्होंने मोबाइल नंबर और मेल आईडी कुछ भी नहीं ली थी। बाकी देखो अपन ने जो इस सेंटर के पहले वो सारी सारी इन्फॉर्मेशन देख चुके हैं कि आरटीपीसीआर आपसे नहीं मांग रहे, नेगेटिव मार्किंग वगैरह नहीं है, तो हमने सीधे इनसे डायरेक्ट यही पूछा था कि आप जीके के क्वेश्चन बता दीजिए। तो पहला जो इनका क्वेश्चन था कि एयरपोर्ट्स के हेडक्वार्टर पूछी थी। इसके बाद एक फर्स्ट सीएम ऑफ महाराष्ट्र कौन है, महाराष्ट्र के पहले सीएम कौन है, कंचनजंगा कौन से स्टेट के अंदर है। फिर पूछा गीतांजलि बुक के राइटर कौन है, ये भी देखो जो एक ना एक बुक के भी राइटर हमेशा आपसे पूछे जा रहे हैं, ये भी आपको करके जाने चाहिए। डेविस ट्रॉफी का संबंध पूछा गया था। और देखो ये जो है डेविस ट्रॉफी, हमने कल ही इसके लिए अलग से वीडियो अपलोड किया है, जितने भी खेल और खेल से संबंधित ट्रॉफी है आप वो भी जरूर देख सकते हो। ये जो छोटे छोटे टॉपिक है जो हम डेली वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो आपको देख के जाने चाहिए, उनमें से अक्सर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगला जो पूछा गया था मणिपुर ऑफ कैपिटल पूछा गया था। वो ट्रेड के क्वेश्चन की बात करें तो ट्रेडमैन के अंदर भी एक भी क्वेश्चन आपके ट्रेड से लेके नहीं आ रहा है। अगला जो अपना कोई कुछ क्वेश्चन याद हो तो और भी कोई क्वेश्चन है तो इन्होंने कहा था ठीक है बता दो। रणथंभौर नेशनल पार्क पूछा गया था कौन से स्टेट के अंदर है। पीएम ऑफ इंडिया कौन है, ये तो मोस्टली सभी को ही पता होगा पीएम ऑफ इंडिया कौन है। लेकिन देखो एक दो इजी क्वेश्चन तो वैसे आएंगे ही आएंगे, ये तो आप कोई सा भी एग्जाम दे दो, चाहे अगर आप यूपीएससी लेवल का भी एग्जाम दे रहे हो तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो सभी स्टूडेंट को आते हैं, तो इसमें ऐसे मत सोच लेना कि मतलब बहुत ही ज़्यादा नीचे लेवल रहता है। और अगला है कि आर्यभट्ट कौन से काल के थे, और वही चीज़ है, इनका भी यही कहना है कि 25 पोस्ट के लिए 6000 स्टूडेंट आए हैं अभी तक। तो ये आप देख सकते हो किस लेवल का कंपटीशन है। तो आपको तभी जाना चाहिए जब आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमने अभी तक पहले आपको शुरू से ही कह रहे हैं कि सरप्राइज होगा, सरप्राइज होगा। तो अब आपको एक से आपसे सजेशन लेनी है। हम ये सोच रहे हैं कि क्यों ना आपको एक ऐसा वीडियो प्रोवाइड करवाएं जिसके अंदर अभी जितने भी एग्जाम हुए हैं सभी सेंटर पे जितने भी हमारे पास में जीके के क्वेश्चन आए, कम से कम मतलब 100 क्वेश्चन के आसपास आपको जितने भी क्वेश्चन है उनको विद आंसर हम एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा दें। लेकिन उसके लिए अगर आप सभी कहोगे कि हाँ सर वीडियो आप बनाइए और हमारे लिए यूजफुल होगा, तभी वो वीडियो आपको बनाएंगे, वरना फिर उसका कोई सेंस नहीं है। तो आप कमेंट बॉक्स करके ज़रूर बताना। अब दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।